बिग बॉस चौदह को शुरू हुए कुछ ही दिन हुए हैं, लेकिन घर में लड़ाई झगड़े लगातार देखे जा सकते हैं। हर रोज किसी ना किसी बात पर कंटेस्टेंट एक दूसरे से भिड़ रहे हैं। इस मामले में अभी तक nikki tamboli काफ़ी आगे नजर आ रही है। पूरे घर को उनसे समस्या होने लगी थी, लेकिन अब यह ट्रेंड बदलने वाला है, क्योंकि रुबीना सीधे तौर पर घर के सीनियर्स को ही चुनौती देने जा रही है। सोशल मीडिया पर बिग बॉस का नया प्रोमो रिलीज किया गया है। प्रोमो में रुबीना hina khan से नाराज नजर आ रही है। वे हिना के बहाने sidharth shukla और gauhar khan पर भी निशाना साध रही है। वे कह रही है कि इन लोगों ने अपना दिमाग इस्तेमाल नहीं करना है, सिर्फ लगातार बोलते रहना है। अब मालूम हो कि ये सारा विवाद उन सामान को लेकर है जो रुबीना घर में इस्तेमाल करना चाहती है। बिग बॉस घर में सभी कंटेस्टेंट को कुल सात आइटम्स मिल सकते हैं। ऐसे में रुबीना इस बात पर बहस कर रही है कि सलवार कमीज को दो आइटम के तौर पर क्यों गिना जा रहा है। उनकी नज़रों में जब जूते को एक आइटम माना जाता है तो सलवार कमीज को भी ऐसे ही क्यों नहीं देखा जा रहा। इसी मुद्दे पर जमकर बहस होती दिखाई दे रही है। सोशल मीडिया पर यह वीडियो वायरल भी हो चुका है। वैसे इस समय रुबीना दूसरी वजहों से भी सुर्खियों में चल रही है। लंबे समय से रिजेक्शन का टैग झेल रही रुबीना को घर में एंट्री तो मिल गई है, लेकिन बिग बॉस की फटकार के बाद। गुरुवार के एपिसोड में रुबीना ने बिग बॉस पर उन्हें मानसिक पीड़ा देने का आरोप लगाया था। उन्होंने कहा था कि उन्हें काफ़ी टॉर्चर किया जा रहा है। उनकी इस बयान पर बिग बॉस ने आपत्ति जताई थी और उन्हें उनकी गलती का एहसास करवाया था। इसके बाद रुबीना को अपनी इम्यूनिटी को छोड़ने के बदले घर में एंट्री दे दी गई है। अब घर में आते ही रुबीना ने बवाल खड़ा कर दिया है। सीधे सीनियर्स को चुनौती दे डाली। उन्होंने माहौल को काफ़ी गर्म बना दिया।